ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो अपना NEET का एग्जाम 2024 में देना चाहते हैं, जो बच्चे क्लास 11 से ट्वेल्थ में मूव कर रहे हैं, पर उनका है कि सर हमारी class 11th उतने अच्छे से तैयार नहीं हो पाई है। अब रीज़न कुछ भी रहा हो, पर सर अब हमारे पास सिर्फ एक साल है, उसमें हमें Class 12th में करनी है, अपनी बोर्ड भी देना है और हमें NEET भी करना है, तो कैसे कर सकते हैं ना, तो क्या स्टडी प्लान होना चाहिए और हमें क्या टाइमलाइन फॉलो करनी चाहिए, वही मैं तुम्हें बताने वाला हूँ ना, ताकि तुम इंडिया की टॉप रैंक सिक्योर कर सको, जैसे मेरे इन स्टूडेंट्स ने सिक्योर करी थी NEET 2022 में। इनमें कई स्टूडेंट 1 ईयर है, कई स्टूडेंट 2 ईयर स्टूडेंट्स थे, है ना। 4 student secured 180 out of 180 marks in physics and around 45 student secured 160 plus marks. कैसे करा? ये बच्चे एक साल या दो साल एक्सक्लूसिवली मुझसे unacademy पे पढ़े थे ना, जैसे संदीप और अश्विनी 1 ईयर स्टूडेंट थे, तो कैसे कर पाए वो? चलो उस स्टडी प्लान को देखते हैं जो स्टडी प्लान इन लोगों ने फॉलो करा था। और बाकी जो NEET 2024 के बच्चे मैं बता देता हूँ, अगर तुम मुझसे पढ़ना चाहते हो और तुम्हारा टारगेट है कि तुम्हारी पूरी प्रिपरेशन kota के सबसे अच्छे टीचर्स के गाइडेंस में हो, जो हर साल इंडिया के बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करते हैं, तो हमारी टीम का नया बैच आ रहा है, एंथूस बैच। ये NEET 2024 एस्पिरेंट्स के लिए ये ट्वेंटी april से स्टार्ट हो चुका है। न्यू बैच फोर्थ में से आएगा, हर थोड़े दिन में New Batches आते रहते हैं, है ना। तो तुम इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। PhysicsLive is the code. अगर तुम्हें मुझसे पढ़ना अच्छा लगता है तो मेरा कोड यूज़ कर सकते हो, इससे तुम्हें मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। इसमें हम कंप्लीट तुम्हें इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस करवाने वाला करवाने वाले हैं। इसके अलावा तुम्हारे पास एक ऑप्शन और है, सुपर अचीवर बैच भी ज्वाइन कर सकते हो जो नाइन्थ में से आ रहा है ना। ये ड्रॉपर्स बैच है ना, पर अभी तुमको क्योंकि एक साल में पूरी तैयारी करनी है तो तुम्हें ड्रॉपर्स के तरीके से ही करनी है ना। इसमें तुम्हारा बोर्ड का भी हंड्रेड परसेंट कवर होगा, तुम्हें उसकी चिंता नहीं करनी, ठीक है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ना, ये तीन कंप्लीटली कवर होंगे। तो देखो वन ईयर स्टडी प्लान तुम्हारा क्या होना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं ना, ठीक है। तो देखो मैक्सिमम बच्चे अप्रैल या मई से स्टार्ट कर रहे हैं, है ना, ठीक है। तो तुम्हें सबसे पहले टारगेट रखना है यार कि कुछ भी हो जाए, है ना, कुछ भी हो जाए, नवंबर मंथ तक तुम्हें कंप्लीट अपना इलेवन ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस करना है। और तुम्हें ये नहीं मान के चलना आपकी सिर्फ ट्वेल्थ पढ़ना है, तुम्हें डबल मेहनत करनी पड़ेगी। तुम्हें कंप्लीट इलेवन ट्वेल्थ साथ में, जैसे अगर तुम मुझसे आके मेरे बैच में भी पढ़ोगे तो मैं भी तुम्हें इलेवन ट्वेल्थ पैरेलल कराऊंगा, है ना। तो नवंबर तक तुमको कंप्लीट सिलेबस कर लेना है। और कंप्लीट सिलेबस से मेरा मतलब क्या होता है, सिर्फ कहने कहने के लिए नहीं कि मैंने तुम्हें पढ़ा दिया। कंप्लीट सिलेबस का मतलब होता है यार तुम मेरी सारी क्लासेस कर रहे हो, क्लास में जो भी चीज़ें पढ़ा रहा हूँ तुम्हें समझ में आ रहा है, जितने भी न्यूमेरिकल्स मैं क्लास में तुम्हें करवाता हूँ वो सब तुम खुद से सॉल्व कर पाओ, तुम्हें घर पे जाके प्रॉपर नोट्स रिवाइज करने। उसके बाद तुम्हें डीपीपी, हर रोज क्लास के बाद डीपीपी दी जाती है, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम। उस क्लास में हम जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं उससे रिलेटेड 10 से 15 क्वेश्चन होते हैं। इसके हर एक क्वेश्चन का तुम्हें वीडियो सॉल्यूशन भी मिलता है, और वो वीडियो सॉल्यूशन भी kota के टॉप टीचर्स ने बनाए हुए हैं, ठीक है, ताकि तुम्हारा कोई भी डाउट ना रह जाए। तो प्रॉपर डीपीपी करनी है। फिर मॉड्यूल्स मिलते हैं तुमको, है ना, मॉड्यूल्स PhysicsSaholics से मॉड्यूल्स, उनमें 3 एक्सरसाइजेस होंगी, वो करनी है। और साथ में तुम्हें NEET और AIIMS के पीवाईक्यू, इनमें से इंपॉर्टेंट पीवाईक्यूज तो मैं क्लास के अंदर ही करा देता हूँ, मैक्सिमम पीवाईक्यू, बाकी तुम्हें करने हैं। तो जब हम बोलते हैं सिलेबस खत्म करना है, मतलब हमारा मतलब है ये सब करना है। और जब तुम प्रॉपर एक बैच में पढ़ते हो, बेस्ट टीचर्स के गाइडेंस में पढ़ते हो, तो सारी चीज़ तुम्हारी रेगुलरली हो रही होती है, ठीक है।
उसके बाद क्या करना है, उसके बाद अपन को टारगेट रखना है कि भाई दिसंबर से अपना रिवीजन स्टार्ट हो जाए। दिसंबर से फरवरी तक अपन एक पूरा अपना डिटेल तगड़ा रिवीजन कर डालें, है ना। इसमें ढाई से तीन महीने लगते हैं, डिटेल्ड इलेवन ट्वेल्थ का पूरा रिवीजन हो जाना चाहिए अपना। और यही वो टाइम है जब तुम्हारे ट्वेल्थ के एग्जाम भी आ रहे होंगे ना, ट्वेल्थ के एग्जाम भी आ रहे होंगे। तो अगर तुम इस टाइमलाइन को फॉलो कर रहे हो तो ट्वेल्थ के जब तुम्हारे बोर्ड एग्जाम आ रहे होंगे उसमें तुम्हें दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब तुम NEET की तैयारी कर रहे हो तुम्हारे बोर्ड की तैयारी अपने आप हो रही है। बस तुम्हें स्कूल में जाके कुछ रिटर्न टेस्ट देने होंगे, बाकी नहीं होगा, बाकी कोई दिक्कत नहीं आएगी तुम्हें, है ना। और इसके दौरान हम jee mains के पीवाईक्यूज भी करने वाले हैं। इसके दौरान हम jee mains के पीवाईक्यूज भी करेंगे, क्योंकि jee mains के पीवाईक्यूज भी बार बार तुम्हारे NEET एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद मार्च के बाद अपना टारगेट है, जब भी अपना NEET होगा, लेट से मई में होगा, है ना, तो जितना भी समय बचा है उसमें अपन बहुत सारे क्विक रिवीजन करेंगे और सिलेक्टिवली रिवीजन करेंगे। सिलेक्टिव रिवीजन का क्या मतलब है? मतलब उस वक्त हम बहुत सारे मॉक टेस्ट दे रहे होते हैं, बहुत सारे मॉक टेस्ट देते हैं, है ना। मॉक टेस्ट के बाद हम एनालिसिस करते हैं और इस एनालिसिस में हमको पता चलता है यार कि किस चैप्टर के क्वेश्चन बार बार गलत हो रहे हैं, यहाँ यहाँ मुझे दिक्कत आ रही है, तो उन चीज़ों को हम सिलेक्टिवली स्टडी करेंगे, है ना। उन चैप्टर्स को हम सिलेक्टिव स्टडी करेंगे, उन पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे, तो हम सिलेक्टिव रिवीजन कर रहे होंगे। तो देखो अगर तुम ये टाइमलाइन प्रॉपर फॉलो कर रहे हो तो सिलेक्शन होगा, रैंक आएगी। जैसे मेरे ये students लेके आए थे जो मैंने तुम्हें अभी दिखाया ना, तो तुम्हें टाइमलाइन फॉलो करना है। हाँ ये बात जरूर है, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। मतलब मैं मिनिमम बता देता हूँ किसी भी हाल में, क्योंकि तुम्हें एक साल में सब कुछ करना है, ट्वेल्व आवर्स एवरी डे तुमको पढ़ना पड़ेगा, including classes, of course including classes. पर अगर तुम अभी भी ये गड़बड़ कर दो कि तुम कहोगे नहीं सर अभी भी हम सिर्फ चार पाँच घंटे पढ़ रहे हैं, तो ये असंभव है और कुछ नहीं है। मिनिमम तुम्हें ट्वेल्व आवर्स पढ़ना ही पड़ेगा, तभी तुम ये खत्म कर पाओगे, वरना ये खत्म नहीं होगा। और ये खत्म कर दोगे तो डॉक्टर बन जाओगे, ये भी पक्का है। खत्म कर दोगे तो डॉक्टर बन जाओगे, ये भी पक्का है। ये शॉर्ट शॉर्ट प्लान होता है भाई आपको, अगर आप ये प्लान फॉलो कर रहे हो तो आपका सिलेक्शन होना ही होना है, नहीं कर रहे हो तो नहीं होना है, ठीक है। एक सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है जो बच्चे इलेवन से ट्वेल्थ में आते हैं, तुम्हारी ज्यादा बड़ी दिक्कत ये नहीं है कि तुम कैसे करोगे, वो तो बता दिया। दिक्कत है कि ये सोचो कि तुम्हारा एक साल पहले बर्बाद क्यों हो गया, class 11th में class 11th उतने अच्छे से तैयार क्यों नहीं हो पाई है। ये अपने आप से क्वेश्चन पूछना बहुत जरूरी है। अगर उसका रीजन है कि तुम्हारा लेड बैक एटीट्यूड, कि भाई तुम उतनी पढ़ाई नहीं करते थे, तो वो एटीट्यूड बदलना ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ होती है। तो तुम्हें बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा अपने आप को डिसिप्लिन में लाने में, एक टाइम टेबल फॉलो करने में। तो मैं बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि तुम्हारा जो एटीट्यूड है पढ़ाई को लेके, है ना, वो सेल्फ डिसिप्लिन और टाइम टेबल क्रिएट करना तुम्हारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर वो क्रिएट हो गया तो ये भी फॉलो हो जाएगा और सिलेक्शन भी हो जाएगा तुम्हारा। तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना के डाल रखा है, हाउ टू क्रिएट कंसिस्टेंसी, है ना, and create your own time table. इस चैनल पे तुम्हें मिल जाएगा, सर्च मारना, उसको देखो, खुद का टाइम टेबल बनाओ, उससे मोटिवेशन आता है और पढ़ाई करना चालू करो, है ना। और बाकी जो बच्चे मुझसे प्रॉपरली unacademy पे पढ़ना चाहते हैं वो लोग एंथूस बैच या ये वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इनके लिए भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना दिया New Batches के लिए, तुम उसको भी जाके देख सकते हो, उससे तुम्हें बैचेस के बारे में पता चल जाएगा।